जो पार्टियाँ आपसे चुनाव के मौके पर वोट मांगती हैं, पोस्टर होर्डिंग छपवाती हैं, बड़ी बड़ी रैलियाँ और रोड शो करती हैं, इस सब में बहुत सारा पैसा लगता है और ये पैसा चंदे के जरिए पार्टियों के पास आता है। चुनावी चंदे के कई तरीके हैं, जिनमें से एक तरीका है चुनावी बॉन्ड का। चंदा देने वालों की गोपनीयता बनी रहे, इसके लिए ये बॉन्ड लाया जाता है, लेकिन इस पर पहले ही दिन से सवाल उठ रहा है। तो क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में।
सियासी चंदे के लिए Electoral Bond का सीक्रेट रूट कॉर्पोरेटर्स को भी भा रहा है। इसके दो कारण हैं। पहला, बॉन्ड में पैसे देने वाले की पहचान गुप्त रहती है। दूसरा, चंदे की रकम की कोई सीमा नहीं है। 2018 में Electoral Bond आने के बाद से ही राजनीतिक पार्टियों को चंदे की लगभग 77 प्रतिशत रकम इसी से मिल रही है। चेक और डोनेशन के बाकी खुले रास्ते से चंदा लगातार कम हो रहा है। स्कीम लागू करने के बाद 2018 और 19 में बीस हजार से अधिक के तीन हजार चार सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के चंदे में से दो हजार पाँच सौ उनतालीस करोड़ बॉन्ड से मिला है। चुनावी साल 2019 और 20 में 77 प्रतिशत और 2021 और 22 में दो हजार छह सौ पैंसठ करोड़ Electoral Bond से राजनीतिक पार्टियों को पैसे हासिल हुआ है। राजनीतिक पार्टियों द्वारा चुनाव आयोग को सौंपी गई ऑडिट रिपोर्ट के अनुसार अज्ञात कंपनियों से पार्टियों को Electoral Bond के जरिए एक करोड़ रुपए का चंदा देने का मामला सबसे ज्यादा है। पाँच बड़े शहरों मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई और नई दिल्ली से बॉन्ड के द्वारा सबसे अधिक चंदा दिया जा रहा है। आपको बता दें कि चुनाव आयोग के हिसाब से 2013 और 14 में सालाना औसत कॉर्पोरेटर चंदा 224 करोड़ रुपया था, जो पिछले पाँच साल में लगभग 10 गुना बढ़कर 2171 करोड़ रुपए हो गया है, जबकि 2004 से 2012 तक कॉर्पोरेटर चंदे का सालाना औसत सैंतालीस करोड़ रुपए ही था। आपको ये भी बता दें कि Electoral Bond पर Supreme Court की संवैधानिक जजों की बेंच 31 अक्टूबर 2023 से सुनवाई कर रही है, जिसमें सरकार से लगातार सवाल किए जा रहे हैं। dblive ki report.